सिर्मौर के पॉंटा दून घाटी के गुड़ की मिठास इन दिनों कई राजों में पहुँच रही है दरहसल यहां बनाया जा रहा गुड़ देश के कई राजों में सप्लाई हो रहा है इस गुड़ की विशेश डिमान रहती है और यह स्वास्थे के लिए भी बेहत लापरद है सिर्मौर जिला की पॉंटा दून घाटी में इन दिनों गुड़ बनाने का कारे जोरों पर चला हुआ है यहां से ना केवल स्थानिय बजारों में बल्कि पड़ोसी राजों में भी गुड़ की सप्लाई होती है क्षेतर की दरजनों चर्ख्यों में गुड़ बनाने का काम जल रहा है यहां उत्पादित होने वाला गुड़ खास किसम का होता है किसी भी प्रकार की कोई मिलावट इसमें नहीं की जाती है यही कारण है कि इस गुड़ की विशेश डिमांट रहती है लोगों का कहना है कि ये गुड़ स्वास्थे के लिए भी बेहत लाग प्रद है गुड़ की खरीदारी करने पहुंचे लोगों ने बताया कि अकसर इन गुड़ की चर्ख्यों में गुड़ खरीदने पहुंचते है उन्हें बताया कि गुड़ की क्वालिटी अच्छी होने के कारण यहीं से गुड़ की अधिक खरीदारी की जाती है पोटा विदान सओवा शेत्र में काफी वुत पाद होता है गन्येका जिस póerman पर 我的 चरकी में गूड निकाला जाता है और इहां नहीं की जाती है यहां पर जो गूड बनता है वो बहरी राजियों में भी सप्लाई किया जाता है और काफी मातरा में यहां पर गुड बनाया जाता है क्यों इसकी बाहर मांग रहे कि क्या खासित इस गुड की खासित है कि इसमें कोई मिलावट नहीं की जाती है एक दूसे सही तरीके से बनाया जाता है और इसमें और कोई केमिकल बगेरा नहीं मिलाया जाता है कुल मिलाकर यहां का गुड बेहद खास है यही कारण है कि इस गुड की मिठास के लिए हर कोई बेताब रहता है सिटी चैनल के लिए नाहन से सतीर शर्मा की रिपोर्ट